इस विडियो में हम ये समझेंगे कि DOB से कैसे जौन सकते हैं कि आपका धन्योग या राज्योग जो फलित होता है वो कब फलित होता है और वो जो बताएंगे आज हम बात करेंगे 4, 9 और 2 के बारे में और ये कब देता है जैसे कि 4, 9 है आपमें 2 नहीं है suppose कि यह 9-2 है और 4 नहीं है या 4-2 है और 9 नहीं है तब यह कब फलित होगा आज हम उसी के बारे में बात करेंगे और बर्स जैसे कि अगर हम बर्स की बारे में बात करते हैं तो 2024-25-26-27-28-29-30 और इसी परकार जो है आप अपना निकालना चाहते हैं तक का निकाल सकते हैं कि कब यह फलित होने वाला है इसके लिए आप अपना डेट वाफ बर्स लिख लिए हमने अपना डेट वाफ लिखा है 25-59-95 यह हमारा डेट वाफ है आपका कोई भी डेट वाफ हो सकता है आप उसको लिख लिख लिजिए और जब डेट वाफ लिखते ह है तो इसमें दो नमबर्स निकाल लेजिए वो नमर होता है हमारा driver और conductor और यह बहुत ही important driver or conductor number होता है किसी भी जातक में 35 साल तक हमारा driver number active होता है 35 साल के बाद हमारा conductor number active होता है यह numbers निकालने की formulाज होतے हैं जो कि classes में हम बात करते हैं अब हम driver number अगर निकालने की बात करते हैं तो ड्रैवर नमर जैसे की जिस तारीक को हमारा जनम हुआ है सपोज कीजिए कि हमारा 12 तारीक का जनम हुआ है या किसी का 14 तारीक का जनम हुआ है किसी भी तारीक का अगर जनम हुआ है तो आप उस हिसाफ से आप इसका निकाल सकते हैं अब हमारा 13 त नीचे जो कमेंट में आया था हमको याद नहीं है उनका 12 है या 13 है महेश जी का नाम था तो इसलिए हम आपको बोलते जाते कि अगर आपका डेट आप बर्थ है तो कमेंट में आप लिख सकते हैं डेट आप बर्थ ताकि नेक्स्ट वीडियो में हम आपका ले सके अब क्या आ रहा है तो हमारा निकालने निकालने के लिए 5 फिर फिर 5 कि फिर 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 क Customer 9 और फिर 5 तो यह टोटल का जो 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 राजाएगा वो हमारा आ जाएगा सब्सक्र बद्तीस का कितना हो गया 이uls का हमारा पाउंच अब पांच यहाँ पे आ गया अब पांच आ गया इसके बाद क्या करेंगे हमारा ड्राइवर भी निकल गया है और कंड़क्टर भी निकल गया है ड्राइवर हमारा निकला है चार और कंड़क्टर निकला है हमारा पांच अब हम इसको लोसो गीड में भरने का कोशिस करेंगे अब देखे यहाँ से arising करेंगे यहाँ पять है तो यहाँ पर एक है तो यहाँ पर हमें एक लिखेंगे क्योंकि हमारा एक कहां पर है यहाँ पर उसके बारा आह sesk पर doublo राइन जो परिवाज़ा करेंगे सिक्संस वर नमर कितना था चार तो चार हमारा यहां प्याद आएगा और जो है दो नमर नहीं है सात नमर नहीं है *** हमारे पास में छी नमर नहीं है और हमना यहental नमर आ गया है यहां पर फिर से देख लिए हैं एकर गलती हुआ है या कंप्यूज हुए तो जीसे ड्रायवर नमठर हम पहले भर लेंगे उसका पूल कंडुक्टर नमर भर लेंगे और जितना भी नमरश है उस नमरव में जो मीशिंग नमर एपुर्तों करनेगे और टू का अब देखे इसमें जो है टू नमर इस जातक के पास में नहीं है अब हम देखेंगे कि टू का शपोर्टिव नमर है क्या हम वोची समझेंगे और उसके बाद समझेंगे फोर नाइन अगर इसमें है तो यह क्या प्रॉब्लम्स आपको दे सकता या यह ग्रीड अग होगा इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा इसको मेटर प्लेन की नाम से भी जानते हैं धन समपती के लिए राहू बहुत ही अच्छा होता है यह राहू का नमर है चाथ नाइन जो है यह परसिद्धी देता है किसके लिए तो बिजनस में जो परसिद्धी देता है वो और पैसे के लिए अगर भर जाता है तो यह ज़्यादा दिक्टत नहीं तो खास करके इस्तिति में दो का अगर कोई भी टोटका अगर करते हैं अब ही तक इस वीडियो को समझ चुके हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिये चलिए लाइक कर लिए अब हम आगे बर्षते हैं अब देखिए बर्ष के हिसाब से यहाँ पे दिया हुआ है जैसे कि सूर्ज, चंद्रमा, मंगल, राहू, उसके बाद गुरू, सनी, बुद्ध, केतू और सुक्र इसमें एक महिने का है लेकि यहाँ पे देखते होंगे कि 28 में एक्टिव हो गे है, 28 지금 13 दी ज़हादा है, तो इसमें आफ मैं confused मत होई है क्यूंगकि राहु, वह 28 दिन ज्यादा लेता है, जब हमyorहां निकालेंग nursery यहाँ पर यह ज्ञान देंगे 28 दिन जो है इसका जादा होगा ही होगा पुछ भी करिए तो जैसे कि सरसाती है तो सरसाती जो है अगर किसी भी कल्क लगन में होता है तो वह सरसाती तीन महिना तक आगे जाता है चार महिना तक आगे जाता है तो इसी परकार यह 18 दिन जाता है जादा सनी 27 दिन आगा जाता है इसलिए ये थोड़ा सा आगे गया है एक महिना चाहता है ये लगबग दो महिने के बराबर में होता है बर्स के हिसाफ से हमने यहां पे लिख दिया है एक छे आठ एगारा आठ नो दस चाथ आठ अब देखिए अगर इस ग्रीड की बात करते हैं तो धन संपती की बात करेंग यहां पे दोजर आठ में बात करेंगे तो इसको आठ में देखिए यह ग्रीड है क्या नहीं है अगर इस प्रसिद्धी तो कि पांच डवल मास्टर नमर बना रहा है अगर इस नाम आदमी का जातक का नाम छे पर भी होता आप देख लिए आपके चाहत में छे है क्या अगर छे है तो प्रसिद्धी भी दो या चोबस में मिल सकता है साधी यहां पर बात नहीं करेंगे को कि देखना होता है देखिए यहां पे यह ग्रीड अगर आपका भर चुका है ना जैसे एक भी है चाहर है तो यह प्रावलिम भी क्रेट करता है किसी विजातक में यही उल्टा अगर बन गया है आपके चाहर्ट में यही उल्टा अगर बन गया है तो यह भी चाहर्ट में जो ह five जो है master number है कहीं भी अगर आपके चार्ट में six नमर अगर आ चुका है अगर यह single single bar भी है लेकिन nine double bar होना चाहिए क्योंकि एक century का nine है तो double bar है और यह double bar five आ गया है तो यह दोजार पचीस यह तीनों चीज दोजार पचीस में भी देगा परसिद्धी भी देगा साधी भी देगा और पैसे की जहां तक की बात करेंगे तो पैसा तो देगा लेकिन healthy जादा देगा यह बात याद रखिएगा खास करके लड़की में तो और ज्यादा देगा ठीक है अब हम बात करते हैं एक में तो एक का repetition पर ध्यान दिजिए एक का repetition कितने बार है प्रस्नल एक में यह support नहीं करेगा तो यह जो है संपती के लिए थोड़ा सा negative करेगा यह परसिद्धी देगा यहाँ पर क्योंकि यह इस चार्ट के लिए परसिद्धी जरूरी है यानि कि इस चार्ट के लिए परसिद्धी देग तो इस चार्ट में देखेगा तो यह दिखवली तो तीन नमर नहीं है तो तीन नमर दिखवली होता है बहुत से एक्ज़मपल में भी आपको क्रास में बता चुके हैं तो यहाँ पर यह दिकत साधी में थोड़ी सी दिकत दे सकता है पैसे के लिए अगर यह तीनों में नहीं रहेगा क्योंकि दो नमर जो है यहां पे नहीं है तो सत्ता ही जो है आप भूली जाईए संपती के लिए भी प्रसिद्धी के लिए भी और साधी के लिए भी और मैरेज के लिए पैसे के लिए भी क्योंकि यहां पे दो नमर नहीं है अगर दो नमर है तो फिर यह आ आदमी नहीं करना चाहिए क्योंकि ब्रस्पति का रोल जो है बात करते हैं तो चार महिना जो है खास करके वह निगेटिव देता है और आठ महिना यह पोजिटिव देता है ठीक है तो यहां पर आठ महिना यह लिखा हुआ है दोज़ार उनतीस की बात करते हैं तो यह तीनों चीज देगा आपको संपति भी देगा परसिदी भी देगा और साधी भी करवा सकता है पैसा भी दे सकता है उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है अगर हम बात करते हैं दोज़ार तीस के तो तीस की इस चार्ट इस चार्ट के हिस है तब तो ठीक है पर साधी के लिए भी ठीक है प्रफिधि के लिए सही नहीं है तो sappi के लिए बार शाहिति बहुदिए बना चाहते हैं तो इस साल में बना सकते हैं उसमें ज्यादा इस से ज़ादा है क्या और से बी जाता को करोपती बना सकता है और अगर चार एक बार है तो शेर मार्केट में भी अच्छा रिजल्ट लेकर देगा तो हम यहाँ पर year के बारे में बताएं हैं आप अपने date of birth से निकालिए कि आपको क्या इसू जा रहा है और यह चार नुवा दो जो है यह कितने बार आ रहा है अगर आ रहा है तो इसका repetition कितने बार आ रहा है आप एक पर कमेंट में जरूर लिखिए हम मिलते हैं next videos में और अगर आप अपना predictions करवाना चाहते हैं तो आप अपना date of birth नीचे लिख सकते हैं और हमारी टीम जरूर आपको जबाब देगी या next अगर कोई videos बनाते हैं तो उसमें हम आपका date of birth लेकर बना सकते हैं धन्यवाद दोस्तों अगर आप नमलोजी सीखना चाहते हैं अगर आप पामेश्ट्री सीखना चाहते हैं यदि आप कुंडली सीखना चाहते हैं यदि आप बास्तू सीखना चाहते हैं